राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन में जुड़े सभी स्वयं सहायता समूह की महिलाएँ अगर पापड़ बनाने का रोजगार शुरू करना चाहती है, तब आप सभी स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को पापड़ बनाने के लिए सबसे पहले पापड़ बनाने की विधि को जानना होगा। आप सभी महिलाओं को पापड़ की मार्केटिंग करनी होगी। पापड़ की मार्केट में किस जगह मांग काफ़ी है, वहाँ पर जाकर उन मांगों को थोक में आपके पापड़ को वहाँ पर सप्लाई करना होगा। पापड़ बनाने के लिए आपको एक उचित स्थान भाड़े पर लेना होगा। पापड़ बनाने के लिए अनेक प्रकार के पापड़ के लिए अनेक प्रकार के मटेरियल का उपयोग कर कर आप मार्केट में अनेक अनेक प्रकार के पापड़ सप्लाई कर सकती हैं। पापड़ बनाने के लिए पापड़ बनाने वाली मशीन भी खरीदना होगा, फिर आप सभी महिलाओं को पापड़ बनाना होगा, फिर पापड़ बनाने के लिए रजिस्ट्रेशन करना होगा, लाइसेंस लेना होगा, फिर आसानी से आप सभी लोग किस व्यापार को शुरू कर सकती हैं। पापड़ किस प्रकार बनाएँ? अगर आप सभी स्वयं सहायता समूह की महिलाएँ पापड़ बनाना चाहते हैं तो आप लोगों को सबसे पहले पापड़ बनाने के लिए सभी चीज़ों को ध्यान में रखकर अपने अनुसार एक बढ़िया पापड़ बनाना होगा, फिर वहाँ पर को अपने ग्राहकों को देना होगा। अगर ग्राहक पसंद करते हैं, तब आप अधिक पापड़ बनाकर मुनाफा कमा सकती हैं। पापड़ का बिजनेस करने में कितना मुनाफा होगा? अगर आप सभी स्वयं सहायता समूह की महिलाएँ पापड़ का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, तब आप इस बिजनेस के माध्यम से काफ़ी मुनाफा कमा सकते हैं। आप सभी स्वयं सहायता समूह की महिलाएँ पापड़ की बेचने से लाखों रुपए भी कमा सकते हैं। आपके अगर पापड़ प्रत्येक जगह पर तेजी से मार्केट में आने लगे, तब आप इस बिजनेस से काफ़ी मुनाफा कमा सकते हैं। स्वयं सहायता समूह की महिलाएँ पापड़ का बिजनेस घर बैठे-बैठे भी कमा सकते हैं ढेर सारा पैसा। अगर आप भी कम पैसे लगाकर कोई छोटा मोटा बिजनेस करना चाहते हैं तो पापड़ का बिजनेस, investment in papad business कर सकते हैं। यहाँ तक कि अगर आप बड़े लेवल पर पापड़ का बिजनेस करने की सोच रहे हैं तो भी पापड़ का बिजनेस शुरू, how to start papad business कर सकते हैं। यानी आप चंद हजार रुपए से लेकर लाखों रुपयों के निवेश तक के बिजनेस शुरू कर सकते हैं। इस बिजनेस से आप अच्छी खासी कमाई, प्रॉफिट इन पापड़ बिजनेस भी कर सकते हैं। कौन नहीं चाहता कि वह अपना कोई बिजनेस करे जिससे उसकी कमाई हो, लेकिन बिजनेस शुरू करना आसान नहीं। वैसे देखा जाए तो बड़ा बिजनेस शुरू करना आसान नहीं, लेकिन छोटा-मोटा बिजनेस तो आसानी से शुरू कर सकते हैं।
ऐसा ही एक बिजनेस है पापड़ बनाने का बिजनेस, इन्वेस्टमेंट इन पापड़ बिजनेस, जिसे आप अपने घर से ही शुरू how to start papad business कर सकते हैं। इसे आप बहुत ही कम पैसों से शुरू कर सकते हैं और अगर आपके पापड़ का स्वाद यूनिक और खास रहा तो आप मोटी कमाई, प्रॉफिट इन पापड़ बिजनेस भी कर सकते हैं। कैसे करें पापड़ बनाने का बिजनेस? पापड़ बनाने में तमाम दालों को पीस कर उनमें मसाले मिलाकर उनसे पापड़ बनता है। इसकी छोटी छोटी लोइयां बनाकर उन्हें बेला जाता है और फिर सुखाया जाता है। घर में महिलाएं दिन में दो से तीन घंटे का वक्त निकाल कर भी पापड़ बना सकती हैं। बड़े लेवल पर बिजनेस करना है तो तमाम मशीनें लगानी होंगी। ऐसे में आपको अधिक पैसों की जरूरत होगी जो मुद्रा लोन से पूरी हो सकती है। अगर आप कंपनी खोलना चाहते हैं और अपने पापड़ बड़े लेवल पर देश भर या विदेशों तक बेचना चाहते हैं तो आपका कंपनी के लाइसेंस से लेकर फूड रेगुलेटर्स के एफएसएसएआई जैसे लाइसेंस की जरूरत भी पड़ेगी। कितनी लागत और कितना मुनाफा? पापड़ के बिजनेस में आपको करीब 30 से 40 फीसदी का मुनाफा होगा। यानी अगर आप एक लाख रुपए का कच्चा माल लाते हैं तो उससे पापड़ बनाकर उसे करीब एक डॉट तीन एक डॉट चार लाख रुपए तक में बेच सकते हैं। अगर आप करें लागत की तो यह इस बात पर निर्भर करेगा कि आप कितना बड़ा बिजनेस करते हैं। अगर आप घर में ही पापड़ बनाते हैं जिसमें कोई मशीन इस्तेमाल नहीं होती है तो आपका खर्च सिर्फ कच्चे माल पर ही होगा। उसके अलावा आपको पापड़ बेलने के लिए चकला बेलन समेत एक दो चीज़ों की ज़रूरत होगी जो हर घर के किचन में होते ही है। वहीं अगर आप मशीनें लगाते हैं तो आपकी लागत मशीनों के हिसाब से बढ़ती चली जाएगी। बड़ा बिजनेस करने में मोटा खर्च, तगड़ा मुनाफा। अगर आप बड़े लेवल पर बिजनेस करते हैं तो आपको दालों को पीसने के लिए ग्राइंडिंग मशीन, उसे तमाम मसालों आदि के साथ मिक्स करने के लिए मिक्सर, पापड़ बनाने के लिए पापड़ प्रेस मशीन, पापड़ को सुखाने के लिए ड्राइंग मशीन और पैकिंग करने के लिए पैकिंग मशीन की ज़रूरत होगी। सरकारी संस्था एनएसआईसी के आंकड़ों के मुताबिक अगर आप तीस हजार किलो सालाना की क्षमता वाला पापड़ का बिजनेस करना चाहते हैं तो आपको करीब छह लाख रुपए का निवेश करना होगा। इसमें तीन लाख फिक्स्ड कैपिटल होगी और बची हुई तीन लाख वर्किंग कैपिटल। इस लेवल पर बिजनेस करने के लिए आपको 250 से 300 स्क्वायर मीटर की जगह की ज़रूरत होगी। कहाँ और कैसे बेचे पापड़?
आपको पापड़ बनाकर कोई फायदा नहीं होगा अगर आप उसे बेच नहीं पाते हैं। ऐसे में अगर आप छोटे लेवल पर अपने घर से पापड़ बनाना शुरू करते हैं तो पहले अपनी सोसाइटी, गांव या मोहल्ले में पापड़ की सप्लाई कर सकते हैं। आसपास की दुकानों पर भी पापड़ के लिए संपर्क कर सकते हैं। अगर बड़े लेवल पर बिजनेस करना है तो पहले अच्छे से मार्केट रिसर्च करें, देखें कि बाकी कंपनियों के पापड़ की कीमत क्या है और सेलिंग स्ट्रेटेजी क्या है। पूरी रिसर्च कर लें ताकि लाखों रुपए लगाने के बाद ये ना सोचना पड़े कि बिजनेस बंद करना है।